हेलो दोस्तों, मैं सुमित और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं redmi note 11 के बारे में। इस फोन के अंदर फाइनली इंडिया के अंदर HyperOS का जो अपडेट है वो रिलीज हो गया है। 1.0.1.0 आपको वर्जन देखने को मिल जाता है और ये अराउंड वन जीबी का अपडेट देखने को मिला है, क्योंकि इस फोन के अंदर एंड्रॉइड 13 बेस्ड ही अपडेट है। एंड्रॉइड 14 इसके अंदर देखने वाला नहीं मिलेगा, इन फ्यूचर भी आपको एंड्रॉइड 14 नहीं मिलेगा। एंड्रॉइड 13 लास्ट है, बाकी HyperOS का अपडेट आ चुका है। आप में से काफ़ी सारे लोग होंगे जो बोलेंगे कि हमारा जो redmi note 11 है उसके अंदर तो अपडेट नहीं आया, आपको वैसे मिल गया। मैं कोई पॉलिटेस्टर नहीं हूँ, मैंने बस एक ट्रिक लगा के अपडेट किया है। वीडियो को आप पूरा वॉच करते रहो, वीडियो के आगे मैं आपको बता दूंगा कैसे आप अपडेट को इंस्टॉल कर सकते हो। फिलहाल आज के इस वीडियो में हम ये बात करने वाले हैं कि इस अपडेट के बाद इसमें आपको कौन कौन से फीचर्स देखने को मिल जाते हैं, क्या क्या इंप्रूवमेंट की गई है और बहुत सारी चीज़ें हम बात करने वाले हैं। वीडियो कैसे पसंद आएगी वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नहीं तो चैनल सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि मैं इस तरह की वीडियोस बनाते रहता हूँ। अब यहाँ पर जो redmi note 11 है और आपको बता दूं एक redmi note 11 ऐसा दोनों में सेम अपडेट दिया है। जो मैं ट्रिक आपको बताने वाला हूँ उससे ही आप दोनों में अपडेट कर सकते हो। अब यहाँ पर हम बात करते हैं अपडेट के बारे में बात। यहाँ पर आप देख सकते हो 1.0.1.0 का अपडेट था, 1.2 जीबी का यह अपडेट हमें देखने को मिला था। अब यहाँ पर मैं आपको जगह दिखाता हूँ, सेटिंग में चले जाते हैं। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर अबाउट फोन में जाते हैं तो देख सकते हो 1.0.1.0 हमने वर्जन जो इसको इंस्टॉल कर लिया अपने redmi note 11 के अंदर। बाकी एक चीज़ और मेरे को यहाँ पर देखने को मिली, जब मैंने अपडेट कर लिया तो अपडेट से पहले ना मेरे फ़ोन में थोड़ी नेटवर्क की इशू थी और अपडेट के आने के बाद इसमें कोई भी ऐसा इशू नहीं देखने को मिला। और काफ़ी सारे लोग ये पूछेंगे कि क्या ये अपडेट के बाद इसके अंदर 5G आ सकता है, तो ऐसा नहीं होगा कभी भी। इस चीज़ को आप ध्यान रखना, ये फ़ोन जो 4G का 4G रहेगा। अब यहाँ पर मैं बता दूँ तो मैंने इसको यहाँ पर इंस्टॉल कैसे किया, ऑलरेडी एक वीडियो बना रखी मैंने रीनेम ट्रिक के नाम से, लिंक दे दिया डिस्क्रिप्शन में, जाके चेकआउट कर लेना। सेम मेथड को फॉलो करना और आप अपडेट कर सकते हो। प्लीज जाकर उस वीडियो को देखना ना, redmi note 11 हो या फिर redmi note 11 S हो, दोनों में सेम जो ट्रिक है वो यहाँ पर वर्क करने वाली है। अब यहाँ पर देखो अबाउट में हम चले जाते हैं, यहाँ पर देखते हैं यहाँ पर आपको मार्च का सिक्योरिटी बैच देखने को मिलता है, ये काफी बढ़िया चीज लगी। और बाकी यहाँ पर आप देखो पूरा का पूरा यूआई जो यहाँ पर चेंज कर दिया गया है, पहले आपको अलग तरीके से देखने को मिलता था लेकिन अब अलग तरीके से देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पर फीचर्स वगैरह की हम बात कर लेते हैं तो सबसे पहले चीज कंट्रोल सेंटर देख सकते हैं। कंट्रोल सेंटर यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर कंप्लीटली पूरा का पूरा चेंज हो चुका है, लेकिन बैकग्राउंड का जो ब्लर है वो अभी भी यहाँ पर देखने को नहीं मिलता। बाकी एनिमेशन वगैरह यहाँ पर इसके अंदर ऐड कर दी देख सकते हो। बट मैं आपको बता देता हूँ जब आप ना फोन को अपडेट करोगे तो थोड़ी देर तक ये लैग करेगा, उसके बाद जाके फोन जो बिल्कुल ठीक हो जाएगा। यहाँ पर आप देखो तो वॉल्यूम के अंदर भी यहाँ पर आप देख सकते हो इसके अंदर भी यहाँ पर एनिमेशन देखने को मिल जाती है जो कि काफी ज्यादा कूल लगती है। यहाँ पर भी एनिमेशन देखने को मिल जाती है। लेकिन आपको पता होगा एक यहाँ पर ये वाली एनिमेशन थी, इसके अंदर यहाँ पर कोई भी एनिमेशन नहीं दी गया। ये जो आपका नोटिफिकेशन बार देखने को मिलता है इसके अंदर। बाकी कंट्रोल सेंटर के अंदर एनिमेशन देखने को मिलती है जो कि हल्की सी एनिमेशन है बट काफी सही है। और कंट्रोल सेंटर का यहाँ पर यूआई देख सकते हो, यहाँ पर यहाँ पर आपका वाईफाई देखने को मिलता है, ये यहाँ पर आपका सिम वगैरह देखने को मिल जाती है, ये सारी चीजें देखने को मिल जाती है। एडिट करोगे ये सारी चीजें आपको देखने को मिल जाती है। और यहाँ पर ना हर जगह आपको ग्रे कलर का ये देखने को मिल जाता है, कहीं पे भी ब्लर देखने को नहीं मिलता। तो ब्लर होता तो काफी ज्यादा बेटर रहता, बट अब क्या करें जो चीज दी है वो कुछ इस तरह से। बाकी मेन चीज वो है लॉक स्क्रीन। तो लॉक स्क्रीन यहाँ पर कस्टमाइजेशन देखने को मिल जाती है बट ज्यादा कस्टमाइजेशन नहीं देखने को मिलती है। देख सकते हो यहाँ पर दो ही और एक मैगजीन वाला ऑप्शन आपको देखने को मिलता था, वो चीज इसके अंदर देखने को नहीं मिलती। बट इतना सब कुछ दिया गया, ये भी काफी बढ़िया। इस पर टैप करोगे, टैप करने के बाद यहाँ पर वॉलपेपर फिल्टर लगा सकते हो। फिल्टर लगाने के बाद जो चाहे आप वो यहाँ से आप ऐड कर सकते हैं, मैट इफेक्ट डाल सकते हो जो कि देखने में काफी ज़्यादा कूल लगता है। देख सकते हो आप एओडी को भी यहाँ पर चालू कर सकते हो। देख सकते हो यहाँ पर कुछ इस तरह से देखने को मिलता है। और एओडी की एनिमेशन देख लेते हैं किस तरह से हमें देखने को मिलती है। तो ये कुछ इस तरह से, तो एओडी में कोई एनिमेशन नहीं दी गया, इस चीज़ का आप ध्यान रखना। बाकी टैप एंड होल्ड करते और यहाँ पर आप देख सकते हो और भी कस्टमाइजेशन है, जैसे कि ये वाली, इसमें हम जाएंगे, इसमें यहाँ पर टैप करने के बाद यहाँ पर आपको कस्टमाइजेशन देखने को मिलेगी। इसमें चले जाओगे, फॉन्ट पे चले जाओगे, किस तरह की फॉन्ट चाहिए, कलर वगैरह आप चेंज कर सकते हो। देख सकते हो कलर वगैरह, तो बहुत सारी चीज़ें ये भी आप यहाँ से कर सकते हो जो कि मेरे को काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगती है। इसको हम यहाँ पर करते हैं। बाकी नीचे चलते हैं और भी सारी काफ़ी सारी कस्टमाइजेशन है, जो आपको पसंद हो वो आप यहाँ से लगा सकते हो। मेरे को ये वाली पसंद है तो मैंने इसको यहाँ पर ऐड कर लिया और इसको हम यहाँ पर अप्लाई कर देते हैं। और यहाँ पर ऑलवेज ऑन डिस्प्ले जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो तो ये देखने को मिल जाता है। और ऑलवेज ऑन डिस्प्ले यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ। सेटिंग में जाओगे, अब आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के लिए ना वॉलपेपर में जाना पड़ेगा। यहाँ पर आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले देखने को मिलेगी और ये अभी भी दस सेकंड की ही देखने को मिलती है, परमानेंट अभी भी यहाँ पर देखने को नहीं मिलती। तो ये थोड़ी सी निराशा वाली बात है। बाकी आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले यूज करनी तो यूज कर सकते हो। बाकी यहाँ पर कोई भी चेंज देखने को नहीं मिलता ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के अंदर। बाकी यहाँ पर हम चलते हैं विजिट के, यहाँ पर तो आपको विजिट्स वगैरह देखने को मिल जाते हैं। तो ये जो चीज़ है नए वाले विजिट्स जो है ना वो इसके अंदर यहाँ पर ऐड नहीं किए गए। देख सकते हो मैंने ऐप वर्ल्ड को सेलेक्ट कर रखा है। अगर आपके डिवाइस में विजिट्स वगैरह आते हैं तो मेरे को जरूर से बताना, मेरे डिवाइस में तो यहाँ कोई विजिट मेरे को देखने को नहीं मिलता। वहीं पे हम बात कर लें, यहाँ पर देख सकते हो ये वॉल्यूम बार है, इसमें हम जाएंगे डीएनडी वगैरह लगाएंगे तो ये जो एनिमेशन है ना ये काफी कूल लगती है। यहाँ पर मैं आपको दिखा सकता हूँ, देख सकते हो ये एनिमेशन यहाँ पर आपको देखने को मिलती है, डायनेमिक आइलैंड जैसा आप एनिमेशन इसको बोल सकते हो। तो ये आपका यहाँ पर यहाँ पर डीएनडी साइलेंट मोड और चार्जिंग पे ये हर जगह यहाँ पर वर्किंग देखने को मिल जाएगी। बाकी कुछ और चेंजेस की हम बात करें, सिस्टम के एप्लीकेशन जैसे कि कैलकुलेटर देख सकते हो काफी कंप्लीटली पूरा चेंज है। वेदर एप्लीकेशन इसमें आप जाओगे ये भी यहाँ पर आपको काफी कंप्लीटली पूरी चेंज देखने को मिल जाएगी। और भी काफी सारे चेंजेस किए गए, जैसे कि फाइल मैनेजर आप जाओगे तो फाइल मैनेजर आपको पूरा पूरा यहाँ पर चेंज देखने को मिलेगा। यहाँ पर स्टोरेज, यहाँ पर ये रिसेंट, तो ये सारी चीजें आपको देखने को मिल जाएंगी, यहाँ पर कंप्लीटली चेंज है। और भी काफी सारे एप्लीकेशन जो होते हैं सिस्टम के वो यहाँ पर चेंज कर दिए गए, जैसे कि यहाँ पर आप देखते हो इसमें क्लॉक, क्लॉक में आप देखते हो ये भी क्लॉक में यहाँ पर चेंज देखने को मिल जाती है। और भी काफी सारे एप्लीकेशन है, सिस्टम के सारे एप्लीकेशन चेंज है। सिक्योरिटी एप्लीकेशन में जाओगे तो ये भी यहाँ पर थोड़ी बहुत चेंज आपको देखने को मिल जाएगी। देख सकते हो पहली चीज तो ये ऐड, भाई ये ऐड क्यों दे रहे हैं मेरे को समझ में नहीं आ रही। ऐड बहुत ज़्यादा देते हैं और मेरा इंटरनेट भी बंद है फिर भी ये ऐड मेरे को देखने को मिलते हैं। तो ये चीज़ पता नहीं कहाँ सॉर्ट आउट होगी, चलो हम इसको छोड़ दें। बाकी बैटरी में जाओगे तो यहाँ पर आप जैसे बैटरी का पूरा का पूरा सेक्शन अलग कर दिया गया। इसमें जाओगे तो यहाँ पर बैलेंस, यहाँ पर परफॉर्मेंस मोड इसके अंदर शायद पहले से देखने को नहीं मिलता था। बैटरी सेवर, अल्ट्रा सेविंग मोड देखने को मिलता है। एडिशनल में जाओगे तो ये सारी चीज़ें देखने को मिल जाती है। तो ये कुछ फीचर्स वगैरह देखने को मिल जाती है जो कि ठीक लगे। बाकी यहाँ पर आप नीचे जाओगे तो ये सब कुछ यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। स्वाइप अप करोगे तो ये यहाँ पर देखने को मिल जाता है। तो ये भी यहाँ पर थोड़े बहुत चेंजेस है। बाकी एक बार मैं इंटरनेट चालू करके आपको दिखाता हूँ यहाँ पर क्या क्या चेंजेस देखने को मिल जाते हैं, क्योंकि इसमें भी थोड़ा बहुत इंटरनेट यहाँ पर लेता है। फोन को हम डीएनडी मोड पर कर देते हैं नोटिफिकेशन वगैरह ना आए। तो देख सकते हो यहाँ पर हम जाते हैं तो ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलती है, व्हाट्सएप वगैरह ये सब सारी चीज़ स्वाइप अप करोगे तो ये सब कुछ देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर हल्का फुल्का चेंज है, कुछ ज़्यादा खास चेंज नहीं है, बस सिक्योरिटी एप्लीकेशन पे भी यहाँ पर चेंज देखने को मिल जाता है। और बाकी यहाँ पर हम सेटिंग ओपन करोगे तो सेटिंग का जो कम्प्लीटली यूआई है ना ये यहाँ पर चेंज है। और कुछ मेन मेन चेंजेस की हम बात करें, डिस्प्ले में जाएंगे तो एक डार्क मोड को पहले से एक अलग यूआई देखने को मिलता था, वो कंप्लीटली गायब कर दिया गया, अब ये यहाँ पर देखने को नहीं मिलता। अब यहाँ पर हम एक चीज़ देख लेते हैं, देखो क्या है कि बड़े बड़े जो डिवाइसेस है ना उनके अंदर जो भी वन ट्वेंटी या नाइन्टी हर्ट्ज होता है तो उसमें क्लिक करके हम सारी एप्लीकेशन को नाइन्टी हर्ट्ज पर रन करा सकते हैं, लेकिन इसके अंदर यहाँ पर ये वाला ऑप्शन देखने को नहीं मिलता। बाकी यहाँ पर कोई भी चेंजेस देखने को नहीं मिलते। बाकी यहाँ पर होम का ऑप्शन है, यहाँ पर आप जाओगे तो यहाँ पर एक दो चीज़ चेंजेस देखने को मिलेगी, जैसे कि बटन वाला ऑप्शन है, पहले ये चीज़ बाहर देखने को मिल जाती है, अब ये अंदर आपको देखने को मिल जाती है। एक और चीज़ यहाँ पर जाओगे तो मेमोरी, यहाँ पर जैसे शो मेमोरी स्टेटस, तो ये मेमोरी स्टेटस यहाँ पर देखने को मिल जाता है। पहले क्या था, एक सजेशन वाला ऑप्शन देखने को मिलता था, उसको यहाँ पर कंप्लीटली इन्होंने हटा दिया। बाकी एक और चीज़, ये वाले दो ऑप्शन नहीं यहाँ पर ऐड किए गए। ये क्या है, यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ। गैलरी में मैं जाता हूँ, गैलरी में जाने के बाद यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ, ये ना जब आप अपने फोन को सेटअप करोगे कुछ इस तरह से ये आपको स्टार्टिंग में देखने को मिलेगी। अब इसका यूज़ क्या है यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर हम ज़्यादा पिंच करते हैं, मोर में चले जाते हैं, तो क्या है सबसे पहली चीज़ ये कंट्रोल सेंटर यानी कि कंटेंट सेंटर है। ये होगा क्या कि जब भी आप सीधे स्वाइप अप कर दोगे तो आपको सर्च का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ से आप सर्च करके कुछ भी यहाँ पर डायरेक्टली सर्च कर सकते हो। अगर आपको यहाँ से सर्च नहीं करना, सिंपल जाओ मोर में जाओ, इसको आप यहाँ पर नन कर दो। लेकिन यहाँ पर एक और ऑप्शन है सर्च का, तो ये क्या है, जैसे आप स्वाइप डाउन करोगे, पहले क्या होता था स्वाइप डाउन करोगे तो यहाँ पर आपका फिर से सर्च ऑप्शन ओपन हो जाएगा। यहाँ से आप कुछ भी सर्च कर सकते हो, सारी एप्लीकेशन ओपन कर सकते हो, क्लियर कैच कर सकते हो, मेमोरी यहाँ पर देख सकते हो। पहले क्या होता था, लेफ्ट करोगे तो कंट्रोल यहाँ पर कंट्रोल सेंटर सॉरी नोटिफिकेशन आता था, राइट करोगे कंट्रोल सेंटर, लेकिन अब वो चीज़ नहीं आ रही है। उस चीज़ को वापस लाने के लिए अगर आपको ये इरिटेटिंग लगे, यहाँ पर जाने के बाद इसको आपको यहाँ पर आपको कंटेंट इसको तो हम ये कर देते हैं और यहाँ पर ये नोटिफिकेशन कंट्रोल सेंटर कर देते हैं। अब आप देख सकते हो इधर से लेफ्ट से करूँगा कंट्रोल सेंटर, इधर से करूँगा तो सॉरी इधर से करूँगा कंट्रोल सेंटर आ जाता है, राइट से और लेफ्ट से आपको ये नोटिफिकेशन सेंटर देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पर हम बात करते हैं कुछ और चेंजेस की, तो ये सबको सेम टू सेम है, जैसे कि साउंड वगैरह इन सब में कोई भी यहाँ पर चेंजेस देखने को नहीं मिलते हैं। चेंजेस जो देखने को मिलते हैं वो एडिशनल में। एडिशनल से पहले एक चीज़ और यहाँ पर देखो, माइक्रोसॉफ्ट वन ड्राइव का ऑप्शन आ चुका है। पहले यहाँ पर नहीं देखने को मिलता था क्योंकि इन्होंने शाओमी क्लाउड जो देखने को मिलता था वो उस चीज़ को हटा दिया गया, इस वजह से ये ऑप्शन ऐड कर दिया गया। अब इसमें यहाँ पर जाओगे एक स्क्रीनशॉट और हम लेके देख लेते हैं, क्या पता स्क्रीनशॉट के अंदर ऐड फ्रेम का ऑप्शन हो, ऐड फ्रेम का ऑप्शन आपको देखने को नहीं मिलता, बहुत सारे डिवाइसेस में ऐड कर दिया गया। स्क्रीन रिकॉर्डिंग अभी भी आप थर्टी एफपीएस तक ही कर पा रहे हो, इससे ज़्यादा यहाँ पर आपको देखने को नहीं मिलती। मेमोरी एक्सटेंशन एक जीबी, दो जीबी, चार जीबी तक आप कर सकते हो, मेरा फोर जीबी वाला वेरिएंट देखने को मिल जाता है। उसके बाद यहाँ पर आप जैसे फ्लोटिंग विंडो, ये एक अलग ऑप्शन है और यहाँ पर जैसे स्मार्ट सजेशन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, तो इसको भी आप यूज़ कर सकते हो। स्टेटस बार में हम चले जाते हैं, सॉरी स्टेटस बोल रहा स्लाइड बार ये आपको देखने को मिलता है, इसको यहाँ पर ऑलवेज ऑन हम यहाँ पर कर देते हैं। अब यहाँ पर हम होम स्क्रीन करते हैं तो इसकी पहले तो लोकेशन आप कहीं भी उठा के डाल सकते हो, यहाँ पर आप देख सकते हो इसको कहीं पर भी आप उठा के इस तरह से डाल सकते हो। यहाँ पर जाने के बाद कुछ ओपन करना, जैसे कि गैलरी टैप एंड होल्ड करके देखते हैं, तो देखो टैप एंड होल्ड मैंने किया हुआ बट कुछ भी नहीं आ रहा, तो इसके अंदर ये फीचर नहीं देखने को मिलता क्योंकि ये एंड्रॉइड फोर्टीन पे बेस्ड है इस वजह से। बाकी इस पर टैप करने के बाद कोई एनिमेशन आती है, एनिमेशन आ रही है, ये काफ़ी बढ़िया चीज़ हमें देखने को मिल जाती है।
एक और एप्लीकेशन हम देख रहे थे ओपन करके, जैसे कि प्ले स्टोर, तो देख सकते हो एक बार में एक ही एप्लीकेशन ये ओपन कर रहा है, दो एप्लीकेशन एक साथ अभी भी ये ओपन नहीं कर रहा, क्योंकि एंड्रॉइड 13 पे बेस्ड है और एक ये नॉर्मल डिवाइस या फिर बजट डिवाइस आप इसको बोल सकते हो, क्योंकि इसमें बहुत सारी चीज़ें अगर ये दे देंगे तो फ़ोन ज़्यादा लैग करेगा, फिर आप लोगों को दिक्कत आएगी। इसमें से ज़्यादा फीचर्स वगैरह यहाँ पर इसके अंदर नहीं देते हैं। तो ये यहाँ पर चेंजेस देखने को मिल जाते हैं और काफ़ी सारे फीचर्स जो मिसिंग है, जैसे कि एसेबिलिटीज़ में जाओगे तो यहाँ पर हियरिंग में ना एक बीम नोटिफिकेशन का ऑप्शन देखने को मिलता था, तो इस फोन के अंदर अनफॉर्चुनेटली ये यहाँ पर फीचर नहीं, नहीं दिया गया है। बाकी सब कुछ सेम टू सेम वैसा का वैसे देखने को मिल जाता है। गैलरी में कोई खास चेंजेस नहीं किए गए। कैमरा एप्लीकेशन भी आपको पुराना वाला ही देखने को मिल जाता है, नया वाला नहीं। देख सकते हो यहाँ पर टैप करने के बाद ओपन हो रहा है। काफ़ी सारे फोन में स्वाइप करने पर आ जाता। वीडियो में आप जाओगे तो वीडियो में भी वही सारी चीज़ें देखने को मिल जाती है, कुछ ज़्यादा खास चेंजेस नहीं मिलते, यही कुछ फीचर्स देखने को मिल जाते हैं इसके अंदर।
लगा आपका ये लॉक स्क्रीन और बहुत सारी जो एनिमेशंस वगैरह आपको देखने को मिल जाते हैं, बहुत सारे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। तो HyperOS आपको कैसा लगा मेरे को कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। मेरे को काफ़ी ज़्यादा सही लगा redmi note 11 के अंदर काफ़ी सारे फीचर्स भी दे रखे थे। बाकी कोई और नया अपडेट आता है तो उसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है, कुछ पूछना तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। बाकी यार देखो मेरे को काफ़ी सही लगा अपडेट, अगर कोई फीचर में अपडेट आएगा उसके वीडियो भी आपको मेरी चैनल पर मिल जाएगी। इधर आज की इस वीडियो में, वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो, जब तक के लिए जय हिंद जय भारत।